हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Tim Ratan में। फ्रेंड, अगर आप भी अपने Facebook page को डिलीट करना चाहते हैं लेकिन डिलीट नहीं कर पा रहे हैं तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आपको Facebook page को परमानेंटली यानी कि हमेशा के लिए डिलीट करने का सबसे आसान तरीका आपको बताने वाला हूं। तो अपने Facebook page को डिलीट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में अपने Facebook page को ओपन कर लेना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर के साइड कॉर्नर में इस थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर के साइड कॉर्नर में इस सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड आ जाना है और यहाँ पर आपको नीचे के साइड एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेस एंड कंट्रोल का, तो यहाँ पर आपको एक्सेस एंड कंट्रोल पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे। पहला है डीएक्टिवेट पेज का। तो अगर आप अपने Facebook page को सिर्फ डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर डीएक्टिवेट पेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको अपने Facebook page को परमानेंटली यानी कि हमेशा के लिए डिलीट करना है तो उसके लिए आप यहाँ पर नीचे के साइड डिलीट पेज वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अब यहाँ पर आपको नीचे के साइड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपसे रीजन पूछा जाएगा कि आप अपने Facebook page को क्यों डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे रीजन दिए गए हैं, तो अगर आप चाहें तो इन रीजन में से किसी भी एक रीजन को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट यहाँ पर नीचे के साइड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद अब यहाँ पर आपको सबसे नीचे के साइड आ जाना है और यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आएगा इंटर पासवर्ड का। तो आपने अपने Facebook page को जिस फेसबुक आईडी से बनाया हुआ है उस फेसबुक आईडी का पासवर्ड आपको यहाँ पर भर देना है। और यहाँ पर आपको बता दूं कि आपका फेसबुक आईडी डिलीट नहीं होगा, यहाँ पर सिर्फ आपका Facebook page delete होगा। तो यहाँ पर आपको अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड भर देना है। इसके बाद नीचे के साइड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको फिर से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद अब यहाँ पर आपको डिलीट पेज पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका Facebook page permanently यानी कि हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप अपने Facebook page को डिलीट कर सकते हैं। तो वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड एंड फैमिली में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें।